बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Pakistan और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को Abdul Qadir का सलाम। Imran khan की रिहाई से मुतालिक कानूनी प्रोसेस कब आगे बढ़ेगा, आप में से बहुत सारे लोग सवाल पूछते हैं, तो आज उस हवाले से लेटेस्ट डेवलपमेंट है, या यूँ समझ लीजिए कि Imran khan की रिहाई के लिए जो मुमकिन Countdown है वो आज से शुरू हो गया। Islamabad high Court से कुछ खबरें आई हैं, बैक टू बैक जल्दी से आपको बता देता हूँ, क्योंकि फिर बहुत सारी पॉलिटिकल हैपनिंग्स हैं, उनको कवर करने के लिए भी भागना है। आपको पता है कि इस वक्त आ, क्या हो रहा है पूरे मुल्क में। कराची में सिंध असम्बली, लाहौर में पंजाब असम्बली और इस्लामाबाद में कौमी असम्बली में काफ़ी ज़्यादा गहमा गहमी है। आ, कहीं पर आ, स्पीकर, डिप्टी स्पीकर का चुनाव हो रहा है, कहीं पे ओथ टेकिंग हो रही है, कहीं पे रजिस्ट्रेशन का अमल जारी है। लेकिन इस सारे प्रोसेस के दौरान जो बाहर के मनाजिर हैं वो आ, बड़े अजीब और अफसोसनाक है। मतलब जहाँ पर पुलिस के पहरे में ये सारा कुछ होता दिखाई दे रहा है, लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं, उनको करने नहीं दिया जा रहा, गिरफ्तारियाँ हो रही हैं, मुकदमात हो रहे हैं, ये सारा कुछ एक तरफ पैरेलल चल रहा है और दूसरी तरफ हल्फ उठाए जा रहे हैं, रजिस्ट्रेशन हो रही हैं, ये सारी हैपनिंग्स बैक टू बैक इस वक्त हो रही है। जो दो खबरें इस वक्त की हैं लेटेस्ट अपडेट्स, वो आपको बता देता हूँ। ख़त के हवाले से भी बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं आईएमएफ को कब ये ख़त लिखा जाएगा, क्योंकि अब तो कोई चौबीस छत्तीस घंटे से ज़्यादा का टाइम हो गया जब से अनाउंसमेंट हुई कि ख़त लिखा जाएगा, लेकिन अभी तक नहीं लिखा गया। तो कुछ टीवी चैनल्स के ऊपर मैंने देखा सुबह से ये खबरें चल रही है कि कोई इख्तलाफात हैं पीटीआई के अंदरूनी हलकों में। तो मैं ये क्लियर कर दूँ कि इख्तलाफात नहीं हैं, हाँ, लेकिन इसके ऊपर मैंने जैसे दो व्लॉग्स में मुसलसल आपको बता रहा हूँ कि बहुत सोच समझ के इसकी ड्राफ्टिंग के ऊपर फोकस किया जा रहा है, टाइम दिया जा रहा है। तो अभी ये व्लॉग शुरू करने से पहले मैंने फ़ोन करके पूछा कि लेटेस्ट अपडेट क्या है, तो मुझे ये बताया गया कि ड्राफ्ट जो है वो तैयार कर लिया गया है, उसकी फ़ाइनल अप्रूवल का इंतज़ार किया जा रहा है। जैसी ही अप्रूवल मिली तो आज ही ये लेटर जो है वो मीडिया को भी जारी कर दिया जाएगा और आज ही आईएमएफ के नुमाइंदगान को या जिसको भी अरसाल करना है मुतलका हुकाम को वो कर दिया जाएगा। तो let's see, उसके बारे में भी अपडेट करूँगा। लेकिन मेन हाईलाइट आज के दिन की जो है इस वक्त की वो है Imran khan साहब की रिहाई के हवाले से, जो आ, Cipher Case है या Tosha Khana case है जिसमें उनको सज़ाएँ सुनाई गई हैं, ना सिर्फ उनको, Shah Mehmood Qureshi, बुशरा बीबी, ये इन तीनों के हवाले से अपडेट्स दिए हैं कि जो अपीलें हैं इनकी वो समाअत के लिए मुकर्रर हो गई हैं। Islamabad high Court में दो रुकनी बेंच बन गया है जिसमें पीटीआई ने ये अपील की है कि Imran khan को दी जाने वाली जो सज़ा है उसे फौरी तौर पर मुअत्तल करके उनकी रिहाई के अहकामात जारी किए जाएँ। तो ये दो केसेस बहुत अहम हैं जिनमें उनकी रिहाई बड़ा ज़रूरी है। वैसे तो तीन केसेस में उनको सज़ा हुई है। तो पहले Imran khan साहब की जानिब से ये अपीलें उनकी लीगल टीम ने फ़ाइल की थी, लेकिन एतराज़ लग गया था, वापस हो गई थी, बेंच नहीं बन सका था, फिर थोड़ी सी ताख़ीर हो गई। लेकिन एट the moment जो खबर आई है वो ये कि Islamabad high Court ने दो रुकनी बेंच Imran khan की अपीलों के ऊपर कायम कर दिया है, जिसमें Chief Justice Aamir Farooq और जस्टिस मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब भी शामिल होंगे। ये दो रुकनी बेंच है जो Imran khan की इन अपीलों की समाअत करेगा। जो लोग इन सारे कानूनी प्रोसेस से वाकिफ़ हैं या आगाह हैं वो ये बताते हैं कि अमूमन या आम तौर पर जो प्रैक्टिस रहती है इस तरह के केसेस में वो वही होती है जो Tosha Khana case में अप्लाई हुई थी। यानी जैसे ही ये अपील सुनी गई तो सज़ा फौरी तौर पर मुअत्तल हो गई। मरकज़ी अपील का फ़ैसला बाद में होता रहेगा जब तक केस चलता रहेगा, लेकिन सज़ा मुअत्तल होने के साथ ही रिहाई जो है वो फौरी तौर पर उसका हुक्म हो जाता है। तो अब इस केस में क्या होगा ये देखना बड़ा दिलचस्प होगा। दो रुकनी बेंच बन तो गया है, अब मेरा ख्याल है इसमें पहली हेयरिंग के ऊपर शायद नोटिस जारी होंगे और फिर एक आध हफ्ते की तारीख पड़ेगी या दो हफ्ते की शायद दूसरी तारीख पड़ सकती है और फिर इसमें कोई फ़ैसला आ सकता है, क्योंकि इसमें कोई बहुत लंबे चौड़े आर्गूमेंट्स नहीं चाहिए होते हैं, वो मरकज़ी अपील सुनने के लिए चाहिए होते हैं। जो सिर्फ फ़ैसले की मुअत्तली की दरख्वास्त होती है वो फौरी तौर पर हो जाता है। अब देखते हैं कि इसमें क्या होता है। इसके साथ साथ Shah Mehmood Qureshi की जो Cipher Case की अपील है वो भी समाअत के लिए मुकर्रर हो गई है, वो भी पीर के रोज़ होने जा रही है। बुशरा बीबी की Tosha Khana अपील जो है वो भी मुकर्रर कर दी गई है। तो पीर का दिन जो है वो ख़ासा अहम होगा इस हवाले से। फौरी तौर पे यानी पहली ही अपील के ऊपर तो ऑर्डर शायद कोई ना आए, नोटिस जारी होंगे मुतल्लिका हुकाम को, मुतल्लिका फ़रीक़ैन को, उसके बाद। लेकिन अब यह है कि Countdown एक तरह से शुरू हो गया। फैसल वावडा का मैं कहीं पे स्टेटमेंट पढ़ रहा था, आ, मैंने सुना तो नहीं है उनका स्टेटमेंट, लेकिन कहीं पे पढ़ा कि वो ये बताते हैं कि जिस तरह नवाज शरीफ के केसेस बहुत जल्दी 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 ख़त्म हुए, उसी तरह वो Imran khan साहब की रिहाई भी देख रहे हैं बहुत जल्द। लेकिन इसमें अब और कितना इंतज़ार करना पड़ेगा, कितना टाइम लगेगा, जो पीटीआई की लीगल टीम है वो ये बताते हैं कि डेढ़ से दो महीने का टाइम, लेकिन चूँकि इसमें और बहुत सारे फैक्टर्स इन्वॉल्व हैं और बहुत सारी चीज़ें इन्वॉल्व हैं, तो कहीं पे कोई थोड़ी सी नरमी, कहीं पे थोड़ा सा रवैया बेहतर या कहीं पे कोई बैकफुट होने का जो आ, एक एलिमेंट्स होते हैं वो भी नज़रअंदाज नहीं किए जा सकते। तो आपको इस हवाले से अपडेट करता रहूँगा। तो इस वक्त की जो मौजूदा सूरत हाल है उसको अगर आप एनालाइज करना चाहें तो एक तरफ की पिक्चर में आपको नज़र आएंगे वो लोग जिनके पास मैंडेट है नहीं है, इसके कता नज़र वो लोग हल्फ उठाने की तैयारी कर रहे हैं, ओहदों की तकसीम हो रही है, फ़ैसला साजी, हुकूमत साजी, इन मराहिल में वो शामिल हो चुके हैं। और दूसरी तरफ जिनकी पार्टी को मैंडेट मिला या जिनके पास मैंडेट है उनके साबिक और मौजूदा ओहदेदारान क्या कर रहे हैं, वो सारा सारा दिन अदालतों में, आज भी सुबह से लेके अब तक अदालतों में, आपने अगर कहीं टीवी देखा हो या सोशल मीडिया देखा हो, मैं आपको बता देता हूँ, असद उमर साबिक रहनुमा, फैसल जावेद मौजूदा रहनुमा, शहजाद वसीम मौजूदा रहनुमा, अली अवान साबिक रहनुमा, शेख रशीद इत्तेहादी, ये सारे लोग बेचारे अदालतों में अपनी अपनी पेशियाँ भुगत रहे हैं, अपने अपने केसेस में ज़मानत की दरख्वास्त कोई दायर कर रहा है, कोई बरियत की दरख्वास्त दायर कर रहा है। उनको हुकूमत साजी के पूरे अमल से इस तरह अलग रखा गया कि वो अपने केसेस में ही फंस के रह गए। आज भी पूरा दिन वो बेचारे अदालतों के चक्कर लगा रहे हैं। फिर जो लोग बच गए इन केसेस से वो अभी तक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं कि जनाब हमारा मैंडेट चोरी हो गया, हमारे पास हम जीत गए लेकिन हमें हरा दिया गया, वो इस चक्कर में पड़े हुए हैं। फिर जो बच गया इस सारे प्रोसेस से भी वो ऐवान में पहुँचे हैं और वो अब जाके अपने रजिस्ट्रेशन वगैरह उन्होंने कंप्लीट कराई और अब मेरा ख्याल वो एक दो दिनों में पीर के रोज़ शायद कौमी असम्बली का इजलास होगा तो उसमें वो हल्फ उठाएंगे। और पीटीआई के लिए या पीटीआई के कारकुनान के लिए इस टाइम हुकूमत साजी से भी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट या इंतखाबात जीतने से भी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट उनके लिए Imran khan की रिहाई है। एट द मोमेंट वो चाहते हैं कि Imran khan एक बार रिहा हों, फिर बाकी चीज़ें बाद में देखी जाएंगी, ये हुकूमत बननी है, नहीं चलनी, चलनी है कैसे, ये सारा प्रोसेस जो है इस टाइम पीटीआई वर्कर्स की जो तरजीह है, उन्होंने वोट भी जो डाला पीटीआई के लोगों को या पीटीआई के मेम्बरान को, वो शायद इस नीयत से नहीं डाला कि ये कोई हुकूमत बना लेंगे और कोई पता नहीं क्या कर लेंगे, वो इस नीयत से ही डाला गया कि Imran khan को किसी तरह से बाहर निकाला जाए या ये वोट जो है Imran khan को बाहर निकालने का सबब बनेगा। तो इस इस किस्म का एनवायरनमेंट है। तो पीटीआई के लोगों के लिए इस टाइम हुकूमत साजी से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट यह है कि किसी तरह से खान साहब बाहर आएँ। तो let's see, अब ये केसेस तो अपील के लिए, बल्कि ये अपीलें जो है वो समाअत के लिए मुकर्रर हो गई हैं। अब High Court से भी अगर रिलीफ नहीं मिलता, जो कि मिलना चाहिए, अमूमन आम तौर पे केसेस में ऐसा ही होता है, यही प्रैक्टिस है, लेकिन अगर पीटीआई को यहाँ से भी रिलीफ नहीं मिला Islamabad high Court से, तो then फिर सुप्रीम कोर्ट की तरफ जाया जाएगा, फिर सुप्रीम कोर्ट, फिर नज़रसानी, अभी कुछ स्टेप्स बाकी हैं। तो ये कानूनी बैटल इसी तरह से जारी रहेगी। इसी सारी सूरत हाल के दौरान एक अपडेट यह है कि Pakistan मुस्लिम लीग नवाज़ इस वक्त कौमी असम्बली में भी लीडिंग पार्टी बन गई है या बना दी गई है, यूँ समझ लीजिए, क्योंकि उनको मखसूस नशिस्तें अलॉट कर दी गई हैं। दूसरी तरफ पीटीआई स्लैश सुन्नी इत्तेहाद कौंसल अभी तक उन्हीं नशिस्तों के ऊपर स्टैंड कर रही है जो उन्होंने जीती हुई हैं, उनको कोई अभी तक मखसूस नशिस्त नहीं दी गई। इलेक्शन कमीशन का इजलास ज़रूर हुआ इस मामले पर गौर ख़ौज़ के लिए, लेकिन गुफ्तन नशिस्तन बर्खास्तन वो क्या कहते हैं, और इजलास ख़त्म हो गया, फ़ैसला नहीं हो सका। तो इलेक्शन कमीशन का इस रीसेंट पास्ट टाइम में या इस रीसेंट ट्रैक रिकॉर्ड को देखते हुए कोई एक फ़ैसला मेरे माइंड में नहीं आ रहा जो उन्होंने पीटीआई की फेवर में दिया हो या पीटीआई के हक़ में गया हो उनका फ़ैसला। तो इसलिए मुझे ऐसा लगता है कि अब ये भी नैरेटिव बन सकता है कि पीटीआई ऐवान में अक्सरियती जमात नहीं है, वो मुस्लिम लीग नून है, क्योंकि उनके पास मखसूस नशिस्तें भी ऐड हो गई, एक सौ आठ का नंबर उनके पास चला गया। तो इसलिए पीटीआई को अगर सिंगल लार्जेस्ट पार्टी के तौर पे नहीं दिखाना मकसूद या उनको सेकंड लार्जेस्ट पार्टी रखना है तो फिर शायद उनको मखसूस नशिस्तें ना मिलें। तो बहरहाल इसके ऊपर भी लीगल फाइट बैक रहेगी, देखते हैं क्या होता है, वो भी आपको अपडेट करूँगा। तो फ़िलहाल ये ताज़ा तरीन ख़बरें थी। अब कुछ इंपॉर्टेंट मीटिंग्स हैं और कुछ इंपॉर्टेंट पॉलिटिकल हैपनिंग्स हैं, मैं उनको कवर करने के लिए भागता हूँ ताकि वापस आके आपको भी अपडेट करूँ। अगर आईएमएफ का ख़त आ गया इस दौरान तो वो भी आपको अपडेट कर दूँगा। अपना बहुत सा ख्याल रखिए, अल्लाह हाफिज़।